जनता जनार्दन ही चुनाव करती है लोगों का, और चुनाव हार जीत तो लगा रहता है, बड़े से बड़े नेता हारते हैं और जीतते हैं। नहर जोड़ने का काम था वो माइनर, वो अधूरे पड़े रह गए, तब से इन्होंने कोई बजट नहीं दिया था। जो राष्ट्रीय अखिलेश यादव जी ने, हमारे मुख्यमंत्री जी ने जो बजट दे दिया, वही बजट से वही काम हुआ। जमीन पे कुछ नहीं दिखाई पड़ रहा है। पॉलिटेक्निक विद्यालय बनवाया हमारी कार्यकाल में, आज तक उसको प्रारंभ नहीं कर गया। बिलोहा बनकसिया में डिग्री कॉलेज शानदार बिल्डिंग बनी पड़ी है हमारी सरकार की, आज तक उसको प्रारंभ नहीं कर पाए। आज कोई भी संभ्रांत प्रधान है, उनसे जाकर आप पूछ लीजिए किस तरह उनको, उनसे उनके साथ जबरदस्ती करके उनके बजट को हथियाने का प्रयास किया गया है, क्योंकि प्रधान एक छोटी इकाई है।
मैं हूं योगेंद्र विश्वनाथ त्रिपाठी, स्वागत है आप सभी का। राकेश यादव इस वक्त गैसड़ी उपचुनाव के लिए अपना SAMAJWADI PARTY से पर्चा भर चुके हैं और इन्हें इनके पिता डॉक्टर SP यादव यानी कि डॉक्टर शिव प्रताप यादव की जगह पे जो है पर नामांकन पत्र दाखिल करने का मौका दिया गया है। SAMAJWADI PARTY ने इन्हें उम्मीदवार बनाया है। चूंकि SAMAJWADI PARTY की एक हमेशा से ये एक विचारधारा रही है कि जो है SAMAJWADI PARTY जिस व्यक्ति के परिवार में कोई मृतक होता है उसी व्यक्ति के परिवार को टिकट देती है, इसलिए जो है राकेश यादव इस समय गैसड़ी की राजनीति में उफान पर है, इनकी बातचीत हो रही है। राकेश यादव ने पिछले 20 सालों में अपने पिता का न केवल साथ दिया बल्कि तमाम उन चीजों को करने का, का काम किया जिससे जनता को कहीं ना कहीं फायदा हो सके। मुझे आज राकेश यादव से उन सवालों का जवाब लेना है जिन सवालों का जवाब पिछले 20-25 सालों से जनता खोज रही है, और जनता इस कदर से नहीं खोज रही है, वो चाहती है कि वो जाने कि इस क्षेत्र का उनके इनके पिता ने कितना विकास करवाया और कितना काम हो सका है जिससे जनता को बड़े पैमाने पर लाभ हुआ है। सर, स्वागत है आपका।
मेरे पिताजी चार बार विधायक रहे, दो बार मंत्री रहे। पूरी गैसड़ी जनता ही नहीं, पूरा जनपद और चौथे स्तंभ लोकतंत्र के पत्रकार बंधु भी जानते हैं कि गैसड़ी क्षेत्र नदी नालों का क्षेत्र रहा है और जितना पुल बने हुए हैं, पंचानवे परसेंट अगर पुल बने हुए हैं तो मेरे पिताजी द्वारा लाए हुए विकास कार्य से बने हुए हैं। आप जहां पे हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं, गैसड़ी से बिस्कोहर संपर्क मार्ग, जिसमें आप चले जाइए, देख लीजिए का नाम है, वर्तमान में विधायक रहते हुए ये सड़क चौड़ी हुई जो चलने, चलने लायक नहीं थी। मेरे पिताजी ने शिक्षा के क्षेत्र में तीन कन्या इंटर कॉलेज खोले, एक मझौली कन्या इंटर कॉलेज गैसड़ी ब्लॉक में और एक का नाम है जय गोविंद स्मारक कन्या इंटर कॉलेज जो लोकनाथ पाठक जी उसके प्रबंधक हैं, खखरा में खुला हुआ है। तीसरा शेख मंसूर अली कन्या इंटर कॉलेज पचपड़वा में खुला हुआ है। ये है शिक्षा के बारे में। और तो और इस जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र यहाँ पे बने हुए थे गैसड़ी में, उसका उच्चीकरण भी कराया हमारे पिताजी ने। सर्वप्रथम गैसड़ी विधानसभा में गैसड़ी गांव में अंडरग्राउंड पानी टंकी की व्यवस्था हमारे पिताजी ने अपने कार्यकाल में कराया। और तो और 2012 से 17 के बीच में परसा पलैडी में पॉलिटेक्निक पॉलिटेक्निक भी खुलवाया और दूसरा दूसरा परसा पलईडी में हमने विद्युत सब स्टेशन बनवाया।
वो तो सर आज तक चालू ही नहीं हो सका।
आपने कहा है कि वो चालू चालू नहीं हुए, डबल इंजन की सरकार है, दस साल हुए केंद्र सरकार और सात साल इनकी सरकार हुई।
योगी आदित्यनाथ की सरकार।
योगी आदित्यनाथ जो वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं, क्रम में इनके इनके क्रम में मंत्री विधायक तमाम लोग आए हुए हैं आए हुए हैं। इससे पहले सांसद भी थे, लेकिन उस, उसको चालू कराने की जिम्मेदारी वर्तमान की सरकार की थी। और मेरे पिता अपने कार्यकाल में रहते हुए 2022 से 2024 के बीच में इसका इस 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 विद्यालय को चलाने के लिए पॉलिटेक्निक को सदन में क्वेश्चन भी उठाया था।
पिताजी ने आपके बहुत काम किया, उन्हें पूर्वांचल का गांधी कहा जाता है। डॉक्टर एसपी यादव की जब भी बात होती है SAMAJWADI PARTY के या समाजवादी विचारधारा के उन नेताओं के बारे में बात होती है जिन्होंने एक क्षेत्र के विकास के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया है। आपको क्या लगता है कि आज जनता जो है 2017 के चुनाव में उन्हें क्यों नहीं चुन सकी, और इस तरह से जो चीजें वो एक बार चुने जाते थे फिर एक बार अनरिपीट हो जाते थे, तो ये चीजें क्यों आती थी?
ये जनता का फैसला है, गैसड़ी के लोग, गैसड़ी का जनता का फैसला है, उसमें हम कमेंट नहीं कर सकते हैं क्योंकि जनता जनार्दन ही चुनाव करती है लोगों का, और चुनाव हार जीत तो लगा रहता है, बड़े से बड़े नेता हारते हैं और जीतते हैं, तो इसलिए इसमें कोई हमारी जिम्मेदारी नहीं है। हम कुछ ना कुछ हमारे कार्यकर्ताओं में की कमी रही गई है, रह गई होगी, इसलिए हम लोग एक बार आए एक बार जीते, लेकिन जनता का फैसला सर्वोपरि होता है लोकतंत्र में, आप भी जानते हैं।
आप एक बहुत बात बहुत साफ गोई से बताइएगा कि हमें लगता है 20 साल आपके पिता ने, आपके पिता की राजनीति जो है 40 साल की रही और आप उनकी राजनीतिक छत्रछाया में आगे बढ़े, पले बढ़े। क्या लगता है कि उन्होंने कितना दिया इस क्षेत्र को और आपने कितना पाया, या आप उनकी लेगेसी को, उनके जो संस्कार हैं या उनके जो कर्तव्य हैं, उनको कितना आगे लेके चल पा रहे हैं?
मुझे पूरा विश्वास है कि गैसड़ी की जनता जो माननीय मंत्री जी पर विश्वास की थी, उनके विचारधारा को, उनकी लेगेसी को और उनके द्वारा बताए गए रास्ते को मैं पूर्ण रूप से आगे बढ़ने का, चलाने का प्रयास करूंगा। आप जानते होंगे मैं मझौली कन्या इंटर कॉलेज का प्रबंधक भी हूं वर्तमान में। आप लोकतंत्र के चौथे स्तंभ हैं, कभी भी किसी किसी को कोई, कोई शिकायत हमारे स्कूल से नहीं हुई, हुई होगी। ये हमारा एक छोटा मोटा उदाहरण है। और मैं एक बार जिला पंचायत सदस्य भी रहा और एक ओर से जिला पंचायत अध्यक्ष हारा भी था। तब हो सकता है आप का में पढ़ाई कर रहे होंगे, हो, हो, हो रहे होंगे।
जी बिल्कुल, मैं पढ़ाई कर रहा था।
तो आप जो विचारधारा है मंत्री जी की, कहीं भी हम उसमें ठेस नहीं पहुंचने देंगे और मंत्री जी के जो विचारधारा है उसको हम आगे बढ़ाएंगे। और SAMAJWADI PARTY की विचारधारा ऐसी है जो सबको साथ लेकर चलने का वादा करती है और भारतीय जनता पार्टी करती है सबका साथ सबका विकास। तो सबका साथ विकास उन्होंने कभी नहीं किया, उन्होंने उद्योगपतियों का विकास किया है। आज भारतीय जनता पार्टी वर्तमान समय में पूरे भारत में अपने कार्यकर्ताओं को, अपने बूथ अध्यक्ष को नहीं पूछ रही है। मैं दावे के साथ कह रहा हूं।
आप तो जो है ऐसा दावा कर रहे हैं, जैसे देखिए बलरामपुर जैसे जिलों में तो उद्योग की कोई बात ही नहीं हो सकती अगर चीनी मिलों को छोड़ दिया जाए, तो यहाँ पे कौन सा औद्योगिकरण हो गया या जो है कि-, किस ऐसे औद्योगिक घराने को फायदा दे, दे दिया गया जो आरो-, आप आरोप लगा रहे हैं?
हम पूरे भारतवर्ष की औद्योगिक घरानों की बात कर रहे हैं। जिस तरह दो औद्योगिक घराने हैं जिनको लाभ पहुंचाया जा रहा है, आज हमारे किसानों के लिए आय दूनी कहे थे तो क्या हुआ, पचास किलो की बोरी पैंतालीस किलो होगी, दाम वही। पार्ले जी में बड़ा पैकेट को छोटा किया गया कि नहीं किया गया? ये गन्ना का एरिया सिंचित एरिया है। अगर इसको सिंचित करने का प्रयास हमारे पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी ने किया था, जो राप्ती नहर प्रणाली योजना बरसों से पड़ी हुई थी, उसको ला करके जीवन रेखा की तरह हमारे गैसड़ी विधानसभा
मोदी जी ने तो आके यहाँ पे राप्ती नहर और सरयू नहर परियोजना का उद्घाटन किया। वो कहते हैं मेरा बड़ा प्रयास रहा कि इस लगभग आठ जनपदों की पूरी जो नहर प्रणाली श्रृंखला थी उसको मैंने उच्चीकृत किया और जो सालों से बंद योजना थी, लगभग 45 साल पुरानी योजना थी, क्योंकि मैं इस परियोजना से जुड़ा रहा हूँ, मैंने बहुत तमाम खबरें की हैं। तो क्या लगता है मोदी जी सही कह रहे हैं या आपके नेता सही कह रहे हैं?
मेरे नेता सही कह रहे हैं कि 2017 में इस, इस इसका क्या नाम है निर्माण कार्य शुरू हुआ।
ये राष्ट्रीयकृत परियोजना थी राकेश जी, मैं आपको बताता चलूं।
पंचानवे। हाँ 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 राष्ट्रीय तो वर्तमान उस वक्त यूपीए की सरकार थी, उस सरकार से हमारे मुख्यमंत्री जी ने लेकर आए थे बजट और ये काम चल रही है।
हम्म।
आज उस यूपीए के गठबंधन के साथ हम लोग यहाँ खड़े हुए हैं हिंदुस्तान में, उत्तर प्रदेश में भी।
मतलब आप कह रहे हैं 2014 से पहले ये काम जो है उच्चीकरण का काम शुरू हुआ और जो है आपकी सरकार ने जो गठबंधन कर रखा था या जो मुलायम सिंह यादव जी का वादा था सोनिया गांधी जी को, उसके तहत ये काम शुरू हुआ।
हाँ यूपीए का हाँ, ये काम भी शुरू हुआ का नाम है और बन करके 2022 में का नाम है ये प्रारंभ हुआ।
हम्म। हम्म। और उसी दौरान जो है योग नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ उनकी पूरी कैबिनेट मंत्री आए यहाँ पे और उद्घाटन किया।
हम्म। हाँ,
क्या लगता है कि किसानों को इसको कुछ लाभ मिला होगा, क्योंकि नहरें तो आज भी सूखी नजर आ रही हैं?
किसानों का लाभ जब मिलेगा, जब इनकी सरकार आई तो उसके जो नहर जोड़ने का काम था वो माइनर वो अधूरे पड़े रह गए। तब से इन्होंने कोई बजट नहीं दिया था। जो राष्ट्रीय अखिलेश यादव जी ने, हमारे मुख्यमंत्री जी ने जो बजट दे दिया, वही बजट से वही काम हुआ। तब से इन्होंने जो क्या नाम है कैनाल को जोड़ने का काम था उन्होंने काम नहीं किया। आप देखते होंगे, चारों तरफ जाते होंगे, वो ऐसे ही पड़ी हुई है। उसका हमारे पिताजी ने अपने कार्यकाल में रहते हुए सदन में इस बात को आवाज उठाई थी, जिससे चित्तौड़गढ़ बांध से जो नहरें जो निकली हुई थी उसकी सफाई हो रही है, आपने देखा होगा। इससे पहले कभी सफाई नहीं हुई।
सफाई तो तमाम नहरों की हो रही है और ये हो सकता है आपके पिता ने जो आवाज उठाई हो उसका ही प्रताप हो या उसका ही प्रभाव हो।
बिल्कुल उसी का प्रभाव है, बिल्कुल उसी का प्रभाव है। इससे पहले क्यों नहीं सफाई हुई थी?
हम्म।
इससे पहले का नाम है आप चले जाइए गुरचीवा से लेकर कुसमहर तक चौड़ीकरण क्यों नहीं हुआ? इससे पहले ये क्या नाम है गैसड़ी से बिस्कोहर रोड का चौड़ीकरण क्यों नहीं हुआ? इससे
ये तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत बनी हुई सड़क है।
तो ये ये क्रम है वो हमारे वर्तमान सांसद जो क्या नाम है जो लड़ रहे हैं उन, उनका भी सबसे ज्यादा प्रयास है। और तो और देश की आजादी के पचहत्तर साल बाद बहुत लोग सांसद बीत गए। एक गांव है क्या नाम है डारपुर बकौली का बकौली का हिस्सा है भंवरिया गांव, भंवरिया गांव जो दो तरफ से नालों से घिरा हुआ है और बीच से रेलवे पटरी का।
लालपुर बकौली जी। जी।
आज देख लीजिए, आज उसका अंडर पास बनना है हमारे सांसद जी के प्रयास से,
इससे पहले नहीं बना।
नहीं बना, इससे पहले कभी नहीं बना।
भारतीय जनता पार्टी के लोग तो दावा करते हैं कि उन्होंने विकास की गंगा जमुना सरस्वती सब बहा दी। आपके अगर क्षेत्रीय विधायक की या पूर्व विधायक की बात करें तो वो भी लगातार ये कहते नजर आते हैं, क्योंकि आपका क्षेत्र जो है तुलसीपुर और गैसड़ी दोनों से सटा हुआ है और कुछ पार्ट तुलसीपुर तहसील में आता है, तहसील तो तुलसीपुर ही है लेकिन गैसड़ी विधानसभा में आता है। तो क्या लगता है कि जो भारतीय जनता पार्टी की सरकारों का दावा है, जो केंद्र की दस सरकार, दस साल की सरकार का दावा है या जो राज्य की दस साल, सात साल की सरकार का दावा है, वो कितना जमीन पे आपको इम्पैक्चुअल नजर आता है?
जमीन पे कुछ नहीं दिखाई पड़ रहा है। पॉलिटेक्निक विद्यालय बनवाया हमारी कार्यकाल में, आज तक उसको प्रारंभ नहीं कर गया। बिलोहा बनकसिया में डिग्री कॉलेज शानदार बिल्डिंग बनी खड़ी है हमारी सरकार की, आज तक उसको प्रारंभ नहीं कर पाए।
महाविद्यालय की बात कर रहे हैं आप?
हाँ, महाविद्यालय जो बिलोहा बिलोहा
ये तो मैंने क्वेश्चन इनके उच्च शिक्षा मंत्री तक से पूछ चुका हूं मैं,
तो आप, आप उच्च शिक्षा मंत्री तक पूछ पाए, कोई जवाब भी नहीं दे पाए, आज तक नहीं चालू हुआ।
कोई जवाब नहीं दे पाए।
और तो और पिपरिया जमुनी इस ब्लॉक का सबसे पिछड़ा हुआ गांव था, वहां पे एमएसडीपी योजना के अंतर्गत विद्यालय बनने के लिए आया था। हमारी सरकार चली गई, वो विद्यालय सात साल तक नहीं बना। जब मेरे पिताजी 2024 में 2022 में जीते तो उन्होंने सवाल उठाया, तब जाकर के पिपरिया जमुनी में अल्पसंख्यक विभाग के द्वारा बजट रिलीज हुआ, अब जाकर के राजकीय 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 इंटर कॉलेज बनना शुरू हुआ।
2022 में
ये लोग शिक्षा के विरुद्ध में हैं, इसलिए शिक्षा के बारे में कभी नहीं बोलेंगे।
बनना शुरू हुआ। नहीं, मोदी जी तो राष्ट्रीय नई नई राष्ट्रीय नीति ला रहे हैं शिक्षा के लिए, तो आप ये कैसे कह सकते हैं?
कोई भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो लाए हुए हैं वो धरातल पर दिखाई पड़ रहा है, कहीं भी नहीं दिखाई पड़ रहा है। कहीं भी का नाम है हमारे छात्रों को कोई कोई का नाम है लाभ मिल रहा है। एक इन्होंने पुलिस भर्ती कराया, साठ लाख लोगों ने परीक्षा दिया, वो भी परीक्षा लीक हो गया, पचास लाख पचास हजार की भर्ती थी। और जो हमारे विद्यालय प्राइमरी स्कूल में है उसमें बहुत बड़ी शिक्षा लेने की कोई जरूरत नहीं है। बीएड पढ़ करके का नाम है लोग का नाम है शिक्षक हो जाते थे। आज बीएड पढ़ टेट सेट तमाम परीक्षा देनी पड़ती है, लेकिन आज उन नौजवानों को कोई नौकरी नहीं मिल रही है। नौजवान आज सड़क पर घूम रहा है। आज नौजवान सबसे ज्यादा अगर किसी की सरकार में परेशान है तो डबल इंजन की सरकार में परेशान है। ये बिहार में आप चले जाइए, नौजवानों की नौकरी तेजस्वी यादव ने दी थी।
राकेश जी, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, ये तो क्षेत्रीय मुद्दे नहीं हुए, ये तो राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे हो गए या प्रादेशिक स्तर के मुद्दे हो गए। मैं जानना चाहता हूँ आपके क्षेत्र में क्या मुद्दे हैं जिनको आप लोगों ने सॉल्व करने की कोशिश की, क्योंकि क्योंकि जो है आपके इस गैसड़ी क्षेत्र के विधायक आपके पिता रहे हैं और उनके ऊपर दारोमदार रहा है, है ना, तो आप उसका भी जवाब देते चलिएगा।
मैं क्षेत्रीय मुद्दे सबसे बड़ा मुद्दा है हमारे गैसड़ी और पचपेड़वा ब्लॉक के मुद्दा हुआ है। जैसे एक नदी पार करने को मल्लाह को मल्लाही देनी पड़ती है, ऐसे हमारे गैसड़ी ब्लॉक में जो हमारे प्रधान हैं उनको ब्लॉक पे जाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनसे धन उगाही करते हैं। आज कोई भी संभ्रांत प्रधान है उनसे जाकर आप पूछ लीजिए किस तरह उनको उनसे उनके साथ जबरदस्ती करके उनके बजट को हथियाने का प्रयास किया गया है, क्योंकि प्रधान एक छोटी इकाई है। किस तरह उनके लोग मनरेगा में का नाम है प्रधान के हक हकमारी की गई है, ये सब विदित है और आप भी जानते होंगे किस तरह प्रधानों का प्रधानों की मनरेगा में डकैती की गई है भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा। आज सारे लोग कह रहे हैं, लेकिन लोग
नहीं, ये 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 मुद्दा क्या विस्तार से समझा सकते हैं?
ये मुद्दा ये विस्तार से मैं समझा सकता हूं कि आप चले जाइए मनरेगा में जितने भी काम हैं, इनके वर्तमान जो प्रत्याशी हैं इन्हीं के घर के लोग का नाम है प्रधानों से का नाम है जबरदस्ती उस चीज को ले रहे हैं, बजट को हथियाने का प्रयास कर रहे हैं। आप किसी भी प्रधान से जाकर पूछ सकते हैं गांव सभा में किस तरह से मनरेगा में का नाम है इनके एक ही परिवार के लोग उसको का नाम है प्रधान के द्वारा बजट हड़पने का काम कर रहे हैं।
मतलब आ, ये आ, जो प्रत्याशी शैलेश सिंह सैलू जी हैं उनके द्वारा आ, उनके या उनके लोगों के द्वारा आप ये आरोप लगा रहे हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं पूरे दावे के साथ आरोप लगा रहा हूं। आप पता कर लीजिए कितने का नाम है मनरेगा के साथ हमारे प्रधानों को नहीं काम करने दिया जा रहा है।
आरोप तो वो भी लगाते हैं आप पे कि तमाम स्कूलों को आपने जो है खलिहानों में बना दिया, तमाम जगहों पे जो है आपने इस तरह से कब्जा करवा के, इंक्रोचमेंट करवा के उनको जो है सरकारी भूमि में तब्दील कर दिया, तो ये आरोप क्या सही है?
कोई भी आरोप आज तक सात साल हो गया है, इससे पहले भी सरकारें रही, कोई भी सरकार ये साबित नहीं कर पाई। खलिहान में अगर इंटर कॉलेज बनाया गया तो उसको का नाम है एक सौ तेईस वन के अंतर्गत परिवर्तन करके सोसाइटी के नाम से प्लस प्रबंधक प्लस डीआरएस के नाम से रजिस्ट्री ऑफिस में रजिस्ट्री हुआ और का नाम है राज्यपाल के नाम से रजिस्ट्री हुआ। चाहे कन्या इंटर कॉलेज मझौली का हो, चाहे शेख मंसूर हो, चाहे चाहे का नाम है जो भी स्कूल हो, वो का नाम है हमने कभी भी इंक्रोचमेंट किया। वो शिक्षा का मंदिर है, शिक्षा के क्षेत्र में कोई भी अगर पढ़ाई कर रहा है तो हमारे विधानसभा के लोग ही कर रहे हैं। और आप देख लीजिए इन लोगों ने कोई इंटर कॉलेज खोला हो तो बता दीजिए का नाम है।
नहीं, ये तो सरकारी इंटर कॉलेज खोलने की बात कहते हैं, कहते हैं कि हमने जो है शिक्षा के लिए बहुत बढ़ावा दिया।
कौन सा इंटर कॉलेज खोला है आप बता दीजिए। आप आप गली कूचे में टहल रहे हैं। हमने रेहरा में का नाम है स्वास्थ्य केंद्र खोला, जो का नाम है नेवलगढ़ में जो है स्वास्थ्य केंद्र मेरे पिताजी के कार्यकाल में खुला, जो झौआ में का नाम है का नाम है जो खुला हुआ है मेरे मेरे पिताजी के कार्यकाल में वो उसकी बुनियाद रखी थी जाकर बना हुआ। आप ब्लड बैंक की स्थापना हमारे पिताजी ने की का नाम है। आप देख लीजिए जब पोस्टमार्टम यहाँ नहीं होता था, गोंडा में होता था, आप भी कई बार सवाल पूछे, उसकी व्यवस्था जब स्वास्थ्य मंत्री थे हमारे पिताजी ने किया। और तो और 108 102 एम्बुलेंस की सारी व्यवस्था हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने जी की। आज वो 108 102 एम्बुलेंस की ये हालत हो गई है कि हमारे जो ड्राइवर हैं उनको मामूली सी तनख्वाह नहीं दे पा रहे हैं और टायर तो घिस ही गए उनके का नाम है। कोई भी नई एम्बुलेंस कभी आई दिखाई पड़ी का नाम है?
आप कह रहे हैं कि एम्बुलेंस जो है एम्बुलेंस पर लदने वाली स्थिति में आ गई।
बिल्कुल लदने वाली स्थिति में आपने देखा होगा का नाम है। और गैसड़ी में जहां हम खड़े हुए हैं, अगर अगर एक गैसड़ी में आप देख लीजिए शमशान घाट जो बाउंड्री है खड़े यहाँ पे का नाम है रेलवे स्टेशन के बगल में, रेलवे लाइन के बगल में, ये हमारे पिताजी के कार्यकाल में विधायक निधि द्वारा बनाया गया था।
उसके बाद विकास नहीं हुआ।
उस
शैलू सिंह कहते हैं कि उन्होंने गैसड़ी को नगर पंचायत बना दिया। वो ऐसे तमाम बाजारों का नाम ऐसे उंगलियों पर गिनवाते हैं, जैसे बालापुर हो गया और गणेश गणेशपुर हो गया, और जैसे इस तरह के बाजारों का नाम गिनवाते हैं, कहते हैं उनको जो है हम नगर पंचायत बनवाएंगे और जो है जो अन्य जो पचपड़वा है उसको हम तहसील बनवाएंगे क्योंकि 40 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। इस पर आप क्या कहेंगे?
सात साल हो गए, अभी तक नहीं बनवा पाए, तो आप अब कब बनवा पाएंगे?
वो तो कहते हैं कि मैंने गैसड़ी को बनवा दिया।
गैसड़ी को किसके कार्य में कार्यक्रम में विधायक कौन था आप जानते हैं? हमारे पिताजी ने विधायक थे, डॉक्टर SP यादव जी थे, उन्होंने भी लेटर पैड लिखा था, तब जाकर के बना हुआ है। और जनता ने निर्णय दे दिया जीत किसकी हुई और कौन तीसरे स्थान पर गया, ये आप बहुत भलीपूर्वक जानते होंगे। तो हम हारे,
ये तो आपने बहुत पुराना मुद्दा खोद दिया जो है। गैसड़ी में जीत किसकी हुई? जीता तो जो है एक निर्दलीय प्रत्याशी जो है प्रिंस वर्मा नाम का व्यक्ति।
दूसरे पे कौन था? SAMAJWADI PARTY का प्रत्याशी था।
हाँ।
और तीसरे पे कौन था? आप भली पूर्व भली बात पूर्वक जानते हैं।
भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी मदन लाल जायसवाल।
हाँ, तीसरे पे थे क्या नहीं? तो जनता ने निर्णय किसके पक्ष में दिया? निर्दलीय के पक्ष में। लेकिन दूसरा स्थान ए, SAMAJWADI PARTY का था। हम लोग कुछ वोट से हार गए,
इस पर तो वो भी कह सकते हैं कि आप 116, 150 वोट से लग 160 वोट से लगभग हार गए, लेकिन जो है जनता ने आपके भी पक्ष में निर्णय नहीं दिया। और वोट ही कितने थे? साढ़े नौ हजार वोट थे उसमें।
हमें वोट से नहीं मतलब है, लेकिन दूसरे स्थान पर हम थे कि नहीं थे, वो तीसरे पे चले गए। अगर उन्होंने बनवाया होता तो पहले स्थान पर होते।
उन्होंने, आपने तो उनके पूरे दावे को ही खारिज कर दिया।
उनका दावा शुरू से अंत तक खारिज ही खारिज होने लायक है, कोई भी दावा उनका सही नहीं है।
तो एक बात और कहते हैं शैलू भैया, एक बात और कहते हैं कि आपके कार्यकाल में बालू का खनन, जंगल की कटान और इस तरह की जो अनियमित चीजें होती थी वो खूब हुई, और वो जब आए तो उन्होंने इस पर रोक लगाया और तमाम चीजें रुकनी शुरू हुई। जब उनकी सरकार आई तो पुलिस ने व्यवस्था टाइट की, जिला प्रशासन ने व्यवस्था टाइट की, इसलिए जो है जंगल का कटान बंद हुआ या बालू का खनन बंद हुआ। इस पर आप क्या कहिएगा?
मेरे पिताजी कभी जंगल कटान में कभी कहीं भी लिप्त नहीं थे और वो वो पर्यावरण के सबसे संरक्षक रहे हैं।
आपके पिता खुद जंतु विज्ञान मंत्री रहे हैं, राज्य के मंत्री रहे हैं वो।
उनके कार्यकाल में कभी भी कोई भी कटान नहीं हुआ, ना अवैध खनन हुआ। आप देख लीजिए वर्तमान में जो सरकार है किस तरह अवैध खनन के नाम पे यहीं पे झगड़ा हुआ था, जो ऑन the record में नहीं आया है, लेकिन आप लोग भली बात पूर्वक जानते हैं। और वर्तमान में जो है कनन में जो खनन हो रहा है, आप जानते हैं कौन कर रहा है और किसके द्वारा हो रहा है, ये सरी भली बात पूर्वक जानते हैं। किस तरह आपके पास आपके पास सूचना भी जाती है, आप लोग का नाम है पुलिस कप्तान को भी सूचना देते हैं इस बात की।
राकेश यादव अपने पिता की लेगेसी और विपक्ष के विरोध के अलावा जनता के पास क्या लेकर जा रहे हैं?
मैं जनता के पास जो विकास कार्य हैं गैसड़ी के, उसको हम सत्ता में ना रहते हुए सदन में उठा करके अधूरे विकास कार्य को हम लाने का प्रयास करेंगे और जो सड़कें हैं उसको भी हम बनाने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही से आप चले जाइए एन एच सात सौ तीस से साथी महुआ होते हुए ठकुरापुर, ये 2012-17 के बीच में बना था, तब से नहीं बना था। हमारे पिताजी ने सदन में बात उठाई, वो बनना बनना शुरू हुआ। किस तरह आप आप देखे होंगे क्या नाम है
नहीं, मैं तो आपके कई इलाकों में, मेरा खुद का गांव जो है जानकी नगर, वो खुद आप ही के जो है विधानसभा में आता है।
एन एच सात
मैं तो अपने गांव की सड़क देखता हूं, मैंने तो खुद सांसद जी से कहा, जो राम शिरोमणि वर्मा इसमें सांसद हैं, उन्होंने शायद उसे प्रस्ताव वगैरह में डलवाया है। लेकिन सड़कों का विकास बहुत नितांत अभाव है। सड़कों का विकास इस कदर नहीं हो सका जैसे कोई सौतेले बाप का बेटा हो सड़क की, उसे छोड़ दिया जाए और वो जो है पड़ा रहे एक किनारे। तो इस पे आप क्या कहेंगे, क्योंकि आरोप तो दोनों पक्ष पे लगेंगे, अगर भाजपा पे लगेंगे तो सपा पे भी लगेंगे।
देखिए, पकड़ी पटोहा के पास कितना जर्जर सड़क था। इसी जब पापा हमारे विधायक बने तभी बजट आया, बना कि नहीं बना। और जनेश्वर मिश्रा गांव कोडरी था, उसको हमारे पिताजी के कार्यकाल में बनाया गया था। सीसी रोड प्लस लोहिया आवास आया था।
जनेश्वर मिश्रा ग्राम कोंडरी की भी सड़क का बहुत नितांत जो है हालत खराब है।
आप देख लीजिए, वर्तमान में देखकर देख कर आइए, वो सड़क बन करके का नाम है चलने लायक हो गई है, वर्तमान में बन गई है सड़क।
वो तो विधायक तुलसीपुर के दामाद का भी गांव है,
दामाद का गांव हो सकता है, लेकिन वो रोड सड़क 2022 के बाद में जब हमारे पिताजी बने, जब उन्होंने लिखा पढ़ी की, तब जाकर के वो सड़क कालिया पेंट हुआ केवलपुर तक का। आप जाकर देख लीजिए।
तो मतलब इस तरह से आपके पिताजी ने प्रयास किया, लेकिन भाजपा ने क्या प्रयास किया इसमें?
ये भाजपा से पूछिए कि क्या प्रयास किया। भाजपा ने क्या प्रयास किया? लोगों को शिक्षा से महरूम किया, शिक्षा मित्र की नौकरी ली, और तो और इन्होंने बेरोजगारी बढ़ाई। कोई भी परीक्षा कराते हैं, परीक्षा लीक हो जाती है। भारतीय जनता पार्टी के राज में सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार हुआ। आप ऊपर से नीचे आप देख लीजिए, जितनी जितनी भ्रष्टाचार इनके सरकार में हुआ, इस, इस, इसके कभी नहीं हुआ। एक इलेक्टोरल बॉन्ड आप दे सकते हैं। और तो और कोविड का जो इंजेक्शन लगा हुआ था वो सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है। आज नहीं तो कल वो लोग जेल जाएंगे जो इसमें भ्रष्टाचार किए हैं। आज हम आप किस तरह खड़े हुए हैं, कब किसकी जान चली जाए, ये आपने दावा, और उसने स्वीकार भी किया है, और हो सक उसने स्वीकार की भी किया है कि वो जो कोविशील्ड वैक्सीन था वो सही नहीं था।
वैक्सीन है,
तो उस पर थाली और थाली किसने बजवाया था और चंदा किसने लिया था, ये सर्वविदित है, आप लोग जानते हैं।
ताली और थाली की बात आप कर रहे हैं जी।
इस बात की जनता मन में रखी हुई है। 25 तारीख को साइकिल का बटन दबाएगी और इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी और उपचुनाव में हमें जनता जरूर आशीर्वाद देगी।
बटन तो किसी का भी दबाए, आप अपने पांच काम ऐसे बता दीजिए जिसके तहत आप जनता से वोट मांगने जा रहे हैं। मैं ये इंटरव्यू खत्म करूंगा और आप फिर अपने काम पे निकल।
मेरा पांच काम ये है कि जो भग, हाँ भगवानपुर से जो ले, भगवानपुर लेबुड़वा खादर होते हुए इमलिया खादर को जाता है, बड़ा पुल है, उस, उस, उसको मैं निर्माण कराऊंगा।
मैं ऐसे गिनूंगा सर,
एन एच सात सौ तीस से का नाम है महुआ को जोड़ने वाला सड़क है, उसको उसमें नाला बनवाने का प्रयास करूंगा।
सड़क है।
और जो बघेलखंड में जो हमारा राजकीय हाई स्कूल चल रहा है उसको उच्चीकरण करना कराने का प्रयास करूंगा इंटर कॉलेज का। और चौथा है पॉलिटेक्निक को हम जो विद्यालय है इसमें शिक्षा ग्रहण करने का भी प्रयास करूंगा। और पांचवा है हमारा बिलोहा बनकसिया जो राजकीय विद्यालय जो लड़कियों की शिक्षा के लिए आगे बढ़ने का मार्ग है, उसको उसमें भी का नाम है हम शिक्षक नियुक्त करवाने का वर्तमान सरकार से सदन में से लेकर के सड़क तक हम लड़ाई लड़ करके इस पांच काम को हम प्रारंभ करने का प्रयास करूंगा।
तीन साल में तो ये बहुत छोटे छोटे काम हुए, कुछ बड़ा काम भी बताइए जिससे जनता जो है कुछ काम आपका देख सके।
बड़ा काम अगर इंडिया गठबंधन की सरकार आ गई तो जो पचपड़वा ब्लॉक में त्रिलोकपुर में चीनी मिल आया था और भारतीय जनता पार्टी लो, के लोगों ने मैजापुर जाकर के उस चीनी मिल के मिल, मिल को वहां स्थापित कराया था। हम अगर यूपीए सरकार आई, इंडिया गठबंधन की सरकार आई, तो मैं एक उद्योग चीनी मिल का जरूर त्रिलोकपुर में लगवाऊंगा, जो हमारे पिताजी का भी सपना था।
तो ये पिताजी का सपना था और ये पूरा करेंगे राकेश यादव, डॉक्टर SP यादव के बड़े सुपुत्र, और लगातार ये चुनावी मैदान में हैं और चुनावी हसरतों को पूरा करने के लिए जो है जनता के बीच हैं। ये लगातार जनता से वोट मांग रहे हैं। अब देखना होगा 25 तारीख को इंडिया गठबंधन और SAMAJWADI PARTY के पक्ष में कितने मतदान पड़ते हैं, लेकिन जो है तमाम राजनीतिक दल के लोग इनके सामने आ, जो है लड़ाई लड़ने के लिए खड़े हैं। अब देखना होगा कि इस लड़ाई का इम्पैक्ट क्या होता है, किसे कितने वोटों से विजय मिलती है। लेकिन फिलहाल राकेश यादव लगातार केंद्र और राज्य सरकार पर हावी दिखाई देते हैं। वो लगातार जो है इस बात की दुहाई देते हैं कि केंद्र और राज्य की सरकारों ने इस क्षेत्र के साथ न केवल सौतेला व्यवहार किया है, बल्कि उनके साथ जो होना चाहिए था, जो विकास के काम होने चाहिए थे, वो नहीं हुए। जबकि ये बात सर्वविदित है कि इनके पिता यहाँ से लगभग 20 साल विधायक रहे और 10 साल तो वो SAMAJWADI PARTY की जब भी सरकार रही या फुल फ्लैश गवर्नमेंट आई तो वो राज्य मंत्री या मंत्री भी रहे। तो ऐसे में देखना होगा कि जनता किसके पक्ष में मतदान करती है, किसके पक्ष में नहीं। लेकिन फिलहाल ये नतीजे 4 जून को ही आएंगे और 4 जून को ही पता चलेगा कि गैसड़ी विधानसभा का अगला नेता कौन होगा।